नमस्कार स्वागत है आपका कैपिटल टीवी में पश्यम बंगाल में पहले चरण के मतदान से कुछ घंटे पहले ही शुकरवार की रात को ही हिंसा मारपीट होना शुरू हो गया है पुरुलिया जिले के बंदवान में चुनाव ड्यूटी के लिए किराय पर लिए गए एक वाहन को आग लगा दी गई उत्तर केशियारी के बेगंपुर इलाके में एक बीजेपी कारेकरता का शव भी बरामत किया गया वही बांकोडा में बीजेपी के बूथ अध्यक्ष पर हमले का आरोप है परिवार ने दावा किया कि मंगल सोरेन पार्टी के काम के लिए शुक्रवार रात घर से चले गए थे सुबह जागने के बाद उसकी माने देखा कि उसका शव घर के पीछे पड़ा हुआ है उसके सिर पर चोट के निशान है कान पर खून और गले पर खरूच के निशान थे और इन्हीं हिंसा की घटनाओं पर बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष दिलीब घोश ने टीमसी को घेरा और चेतावनी दी सत्ता रूट पार्टी टीमसी जानती है कि पहले और दूसरे चरण में जिन शेत्रों में मतदान होने हैं वहाँ बीजेपी मजबूत है लाख कोशिशों के बावजूत टीमसी उन शेत्रों में जीत नहीं सकती इसलिए मतदाताओं को धमका रहे हैं बीजेपी के कारिकरताओं को मारा पीट जा रहा है जगह जगह हिंसा हो रही है जंगल महल कूच बिहार में बीजेपी कारिकरताओं को मौत के घाट उतारा गया है मतदाताओं को धमका कर मतदान को प्रभावित करने की कोशिश हो रही है हमने शेत्र के कई प्रशाशनिक अधिकारियों को फोन किया लेकिन अधिकारी जवाब नहीं दे रहे है चुनाओ आयोक को इस बारे में बताया गया है कि वो चुनाओं में धांदली करवाने की कोशिश में लगी हुई है मिदनापर के दक्षण कांथी में माजना में TMC समर्थकों ने EVM में गडबडी का आरोप लगाया और विरूध प्रदर्शन किया जिसकी वजह से चुनाओं पर असर पड़ा और वक्त से तीन घंटे लेट चुनाओं शुरू हुआ इतनी घटनाए एक साथ वो भी बंगाल में ही होना इत्तफाक नहीं हो सकता जिससे ये बात साफ हो चुकी है कि मिदनापर के दक्षण कांथी में माजना में टीमसी समर्थकों ने इवी एम में गड़बडी का आरोप लगाया है वदानसभा चुनाओं में बंगाल एक ऐसा राज्य है जिसमें चुनाओं खुले कर पाचियों में आमने सामने की चक्कर है और जिसमें टीमसी की आला कमान ममता दीदी बीजीपी को नटिकने देने के लिए रोज नए नए प्लान लेकर आ जाती है और जम कर खुन खराबा कराने पर उतारू है सवाल ये है कि सियासी जंग में आम लोगों का खुन क्यों बहे आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुणने के लिए शुक्रिया